उस बहेस में नहीं जाना चाहता हूँ, जो 267 का, क्योंकि अब की स्थिति क्या है, आज की किस डंग से लोगसभा और रासभा चल रहा है, और कैसा उसके बारे में लोग को बाहर भी हमारा इंप्रेशन है, और आप भी जानते हैं, हम सभी लोग जानते हैं, तो वो मैं उसमें जाना नहीं है, मैं सिर्फ आपसे ही रिक्वेस्ट करूँगा, जो कल बजेट पेश हुआ, उस बजेट में किसी स्टेट को कुछ नहीं मिला, और सब के थाली खाली, और दो के थाली में पकोड़ा, और ये अपना दिले भी, किसी को नहीं मिला कुछ, ना करना, ना तमिलनाडु को मिला, ना केरणा को मिला, ना करनाटक को मिला, ना महराश्ट को मिला, ना पंजाब, ना हर्याना, ना राजस्तान, ना चतिसगर, ना किसी स्टेट को कुछ नहीं, दिल्ली को नहीं दिया, तो मैं कितने किन वरिसा को कुछ नहीं दिया तो ऐसा बजेट मैं कभी नहीं देखा और यह सिर्फ किसी को खुश करने के लिए खुर्ची बचाने के लिए वह यह सब हुआ है इसका हम हम कंडम करते हैं और इस धंच से इस धंच से बजेट पेस अगर हो गया मैं समझता हूँ सबसे ज्यादा मुझे ही मिलेगा लेकिन इतना हमको तो कुछ नहीं मिला तो इसका तो हम खंडम करेंगे प्रोटेस्ट करेंगे और सारे इंडिया पार्टी एलाइंस सारे कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक यह नहीं मैं बोल देता हूं उन्हों तो बोलने में माता जी बोलने में तो एक्सपर्ट है मुझे मालूम है तो माता जी नहीं आपकी बेटी के बरावर है तो इसलिए सार मां कंडम करता हूं अगर आप जिस जगे अपोजिशन पार्टी चुनके आ गई जिस जगे आपको निकलेक्ट किया गया है या लोकों ने नकार दिया आपको उस जगे कुछ नहीं मिला और लोग अगर ऐसा आप करते गए अगर बैलेंस नहीं होगा डेवलप्मेंट कैसा होगा आज आपके साथ है कल लोग वो दूसरों के साथ होगे ये तो लोग अलग अलग से इसलिए मैं इसका कंडम करता हूं हम सभी पार्टी के लोग इसको कंडम करते हैं इस टाइप के एटिट्यूड के लिए